हेलो बच्चों बच्चों आप सभी का मेरे चैनल पर स्वागत है। मैं आज आपको 16 चैप्टर एक तिनका कविता के प्रश्न उत्तर समझा रही हूँ। आपको मेरे चैनल पर आपकी बुक के दूसरे चैप्टर्स के वीडियो भी मिल जाएंगे, आप प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हो। तो चलो मैं शुरू करती हूँ। सबसे पहला क्वेश्चन देखिए, घमंड से कौन ऐठा था? तो इसका आंसर देखिए, कवि स्वयं ही घमंड से ऐठा था। सेकंड क्वेश्चन देखिए, कवि की आंख में तिनका कैसे पड़ गया? तो इसका आंसर देखिए, कवि एक दिन अपने घर की मुंडेर पर खड़े थे कि तभी हवा से उड़ता हुआ एक तिनका उनकी आंख में गिर गया। थर्ड क्वेश्चन देखिए, कवि की आंख लाल क्यों हो गई? तो इसका आंसर देखिए, कवि आंख रगड़कर तिनका निकालने की कोशिश करने लगे, जिस कारण उनकी आंख लाल हो गई। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, तिनका निकल जाने के बाद कवि ने क्या सोचा? तो इसका आंसर देखिए, तिनका निकल जाने के बाद कवि ने पहले राहत की सांस ली और सोचने लगे कि उन्हें घमंड किस बात पर था। एक छोटे से तिनके ने उनके घमंड को तोड़ दिया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, आंख से तिनका कैसे निकला? तो इसका आंसर देखिए, आंख से तिनका कई प्रयासों के बाद निकला। लोगों ने कपड़े की मूठ से कवि की आंख को सेका, तब कहीं जाकर आंख से तिनका निकल पाया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कवि की समझ ने उसे क्या ताने दिए? तो इसका आंसर देखिए, कवि की समझ ने उसे ताने दिए कि वह इतना ऐंठ क्यों रहा था, उसके सामने तो एक छोटा सा तिनका भी बहुत है जो आंख में पड़कर उसको थोड़ी देर के लिए विचलित कर गया और उसकी सारी अकड़ निकल गई। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, प्रस्तुत कविता हमें क्या संदेश देती है? तो इसका आंसर देखिए, प्रस्तुत कविता से हमें यह संदेश मिलता है कि हमें कभी भी अपने ऊपर या अपने कार्यों पर घमंड नहीं करना चाहिए। कविता में कभी भी अपने आप को पहले श्रेष्ठ समझते थे, लेकिन एक मामूली से तिनके ने जब उनकी आंख लाल कर दी और वह दर्द से परेशान हो गए, तब उन्हें ज्ञात हुआ कि घमंड कभी भी नहीं करना चाहिए, क्योंकि एक छोटा सा तिनका भी घमंड को चूर चूर कर सकता है। नेक्स्ट बिट देखिए, आशय स्पष्ट कीजिए। ऐंठता तू किस लिए इतना रहा, एक तिनका है बहुत तेरे लिए। इसका आंसर देखिए, प्रस्तुत पंक्तियों में कवि की अकल ने उन्हें ताने दिए और कहा कि तू किसके लिए ऐंठ रहा था, एक तिनका तो तेरे घमंड को तोड़ सकता है। व्यक्ति को अपने ऊपर घमंड कभी भी नहीं करना चाहिए, क्योंकि घमंड विनम्रता और विवेक का नाश करता है, जबकि एक साधारण सी बात व्यक्ति को उसकी सच्चाई से अवगत करा सकती है।
जो उसके बाद का बेटा है बहुविकल्प प्रश्न, उसका फर्स्ट क्वेश्चन देखिए, कवि कहाँ खड़ा था? मुंडेर पर, सड़क पर? तो इसका आंसर है मुंडेर पर। सेकंड क्वेश्चन देखिए, तिनका पड़ने पर क्या हुआ? तो इसके दो ऑप्शन है, आँख ठीक हो गई, आँख दुखने लगी। तो करेक्ट आंसर है आँख दुखने लगी। ग में देखिए, लोगों ने कपड़े से क्या किया? तो इसके दो ऑप्शन है, आँख सेकने लगे, आँख को बांध दिया। तो इसमें करेक्ट ऑप्शन है आँख सेकने लगे। आशा करती हूँ कि आपको सारे question answer समझ में आ गए होंगे। धन्यवाद।